जैश्री क्रिष्णा आज रमाई का दसी पर आये सुनते हैं मा तुलसी की कथा इसे सुन्ने मात्र से भगवान विश्रू एवं मा लच्मी की असीन कृपावरस्ती है सावरी मुनी की पुत्री तुलसी अपूर्व सुन्दरी थी उनकी इच्छा थी की उनका विवा भगवान नारायर के साथ हो इसके लिए उनकोंने नारायर परवत की घाटी में श्थित बदरी बन में घोर तपस्या की दिर्ग कार तक तपस्या के उपरान ब्रह्माजी ने प्रसंद होकर दरसंदिया और बर्मागने को कहा तुलसी ने कहा श्रिष्ट करता ब्रह्मधेव आप अंतर्यामी हैं सबकी मन की बात जानते हैं फिर भी मैं अपनी इच्छा बताती हूं मैं चाहती हूं कि भगवान श्री नारायर मुझे पती रूप में बिने ब्रह्मा ने कहा तुम्हारा अभिष्ट तुम्हें अवश्य मिलेगा अपने पूर्वजन में किसी अपराध की कारण तुम्हें स्राप मिला है इसी प्रकार भगवान श्री नारायर के एक पारसद को भी दानवकुल में जन्म लेने का स्राप मिला है दानवकुल में जन्म लेने के बाद भी उसमें नारायर का अंस विद्मान रहेगा इसलिए इस जन्म में पूर्वजन्म के पाप के समन के लिए संपूर नारायर तो नहीं नारायर के अंस से युक्त दानवकुल जन्म में उस स्राप ग्रस्त पारसद से तुम्हारा बिवा होगा स्राप मुक्त होने पर भगवान स्री नारायर सदा सरवदा के लिए तुम्हारे पती हो जाएंगे तुलसी ने ब्रह्मा के इस्वर को श्विकार किया क्योंकि मानवकुल में जन्म लेने के कारण उसे मायाबी भोग तो भोग ना ही था तुलसी बद्री बन में ही रहने लगी नारायर का वह पारसद दानो कुल में संख चूर के नाम से पैदा हुआ था कुछ दिनों के बाद वह भ्रमर करता हुआ बद्री बन में आया यहाँ तुलसी को देखते ही वह उस पर मुग्द हो गया तुलसी के सामने उसने अपने साथ बिवाह का प्रस्ताव रखा इतने में ही वहाँ ब्रम्हा जी आ गए और तुलसी से कहा तुलसी संख चूर को देखो कैसा देवोपम इसका स्वरूप है धानों कुल में जन्म लेने के बाद भी लगता है जैसे इसके सरीर में नारायर का वाशो तुम प्रस्ताव को सहर्ष स्विकार कर लो तुलसी को भी लगा कि उसकी तपस्या पूर हुई उसे इच्छिक फल मिला है संख चूर के साथ उसका गंधर्व विवाह हो गया और वह संख चूर के साथ उसके महल में पतनी बन कर आ गई संख चूर ने अपनी परमसुंदरी सती साधवी पतनी तुलसी के साथ बहुत दिनों तक राज्य किया उसने अपने राज्य का इतना विस्तार किया कि देव लोग तक उसकी अधिकार में आ गया स्वर्ग का सुख भोगने वाले देवताओं की दसा भिखार्यों जैसी हो गई संख चूर किसी को कष्ट नहीं देता था पर अधिकार और राज्य छिन जाने से सारे देवता मिलकर ब्रह्मा विष्डू और सिव की सभा में गए तथा अपने विपत्ती सुनाई ब्रह्मा जी ने कहा तुलसी परमसाधवी है उसका विबा संख चूर से मैने ही कराया था संख चूर को तब तक नहीं हराया या मारा जा सकता है जब तक तुलसी को न छला जाये बिष्डू ने कहा संख चूर पूर्वजन में मेरा पारसत था स्राप की कारण उसे दैत्य लोक में जन्म लेना पड़ा इस जन्म में भी मेरा अंस उसमें ब्याप्त है साथी तुलसी के पती ब्रद्धर्म से वह अजेय है फिर देवताओं की सहमती से भगवान सीव ने संख चूर के पास संदेश भेजा की या तो वह देवताओं का राज्य लवटा दे या फिर उनसे युद्ध करे संक चूर संकर के पास पहुचा उसने कहा देवाधी देव आपके लिए देवताओं का पचलेना उचित नहीं है राज्य बढ़ाना हर राजा का कर्तब्य है मैं किसी को दुखी नहीं कर रहा हूँ देवताओं से कहिए वे मेरी प्रजा होकर रहें मैंने आपका भी कोई अपकार नहीं किया है हमारा आपका युद्ध सोभा नहीं देता अगर आप हार गय तो बड़ी लज्जा की बात होगी मैं हार गया तो आपकी किर्ती बहुत अधिक नहीं बढ़ेगी भगवान संकर हसे वे तो सब रहस्य समझते थे तुलसी और संख चूर के पूरुवजन के स्राव की अधि लगभग पूरी हो चुकी थी बोले इसमें किर्ती और लज्जा की बात नहीं तुम देवों का राज लवटा कर उन्हें उनके पत्पर प्रतिष्ठित होने दो युद से बचने का यही एक उपाय है संक चूर ने कहा मैंने युद के बन से देव लोक जीता है कोई उसे युद के द्वारा ही वापस ले सकता है यह मेरा अंति मुत्तर है मैं जा रहा हूँ ऐसा कहकर संक चूर चला गया उसने अपनी पत्नी तुलसी को सारी बात बताई और कहा कर्म भोग सब काल सुत्र में बधा है जीवन में हर्स, सोख, भै, सुखदुक, मंगल-मंगल काल के अधीन है हम तो कीवल निमित्त है संभव है भगवान सीव देऊं का पचलेकर मुझसे युद्ध करें तुम चिन्ता मत करना तुम्हारा सती तेर मेरी रच्छा करेगा दूसरे दिन भगवान संकर के नित्रित्व में देवताओं ने युद्ध छेड दिया संकर ने भी भीशर बारों की वर्षा कर उनका वेग रोका उसके प्रहार से देवता दगमगाने लगे उसने दानवी सक्ती का प्रियोग कर माया भी युध आरंभ किया युध हस्थल पर वह किसी को दिखाई नहीं देता था पर उसके अस्त्रसस्र प्रहार कर देवों को घायल कर रहे थे देवगर अपने अस्त्र चलाएं तो किस पर चलाएं क्योंकि कोई सत्रू सामने था ही नहीं कई दिनों तक इस तरह भयंकर युध चला संख चूर पराजित नहीं हुआ तब सिव ने बिश्डू से कहा बिश्डू कुछ उपाय करो अन्य था मेरा तो सारायस मिट्टी में मिल जाएगा बिश्डू ने सोचा बल से तो संख चूर को हराया नहीं जा सकता इसलिए छल का सहारा लेना होगा उन्होंने तुरन अपना स्वरू संख चूर जैसा बनाया और अस्त्रस्त्र से सज्जीत हो तुलसी के पास आये बोले प्रिये मैं युद्ध जीत गया सारे देवता भगवान संकर समेत हार गये इस खुशी में आओ मैं तुम्हें अंग से लगा लू पती को प्रत्यच खड़ा दे तथा विजय का समाचार सुन वह दोरकर माया भी संख चूर के गले से लिपट गई इस प्रकार पती पतनी दोनोंने आलिंगन हो खुब खुशी मनाई पर पुरुस के साथ इस प्रकार के बिवहार से उसका सतीते नश्ट हो गया उसका सतीते जो संख चूर की कवच की रूप में रच्छा कर रहा था वह कवच नश्ट हो गया संख चूर सक्ति हीन हो गया यह जानते ही भगवान संकर ने अपने त्रिसूल से प्रहार किया त्रिसूल के लगते ही संख चूर जल कर भस्म हो गया संखचूर के मरने को जानकर विश्डू अपने असली सरूप में आ गए सामने अपने पती संखचूर के अस्थान पर भगवान विश्डू को खड़ा देख तुलसी बहुत बिस्मित हुई उसको पता लग गया कि स्वयम नारायर ने उसके साथ छल किया है क्रोध में आकर उसने स्राप दिया एक सती इस्त्री का सतित्व भंग करने के अपराध में तुम हृदरहिन पत्थर हो जाओ विश्डू ने तुलसी के स्राप को सिरोधार्य कर कहा देवी तुम्हारे तथा संखचूर के कल्यार के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा तुम दोनों साप मुक्त करना है तो अपने सरीर को त्याग कर तुलसी बिर्वा के रूप में जन्म लोगी और मेरी पूजा तुलसी दल से होगी मैं साली ग्राम पत्थर बनूंगा मेरे सीस्पर तुम आदर से बिराजमान होगी तुम्हारे पती की हड्यों के चूड से संख की उत्पत्ती होगी उस संख की ध्वनी से देवताओं तथा मेरी पूजा आरादना होगी जहां संख ध्वनी होगी वहां मंगल मैं मैं विराजमान रहूंगा तुमने पुर्व जन में बद्री बन में मुझे पाने के लिए बड़ी तपस्या की थी अब अगले जन में मैं नारायर प्रस्तर के रूप में बद्रिनाथ बन में अस्थापित होंगा और मेरी पूजा आचना फल फूल से न होकर तुम्हारे तुलसी दल से होगी मेरे सीश पर बिराजमान होकर तुम मुझसे भी उचापन प्राप्त करोगी